हाई फ्रेंड्स चलिए आज हम तूलसी के बीच के बारे में बताते हैं तूलसी धार्मिक और आईरवेदिक दोनों कमातो है और ये लगभग हर एक घर में पाय जाता है तूलसी के बीच में प्रोटीन, फाइबर और लोह बहुत अधिक मातर में पाय जाता है तुलसी के बीज, पाचन, वजन, घटाने, खांसी और ठंड की इलाज में काफी लाबदायक है इसके अलावा रोग परतिरोधक छमता को बढ़ाने में काफी काम करता है वीडियो को पूरा देखे इस बीज में फ्लोर्नोनोईड और फैलोनिक पाय जाता है जो सरीर को रोग परतिरोधक छमता को बढ़ाता है आप इस बीज का काड़ा या चाय बना कर भी सेवन कर सकते है नमबर डू, दोस्तो तुलसी बीज का सेवन करने से पाचन तंत्र में सुधार आती है और पेट की परिशानिया दूर रहती है जैसे कब्ज, एसिडिटी या अपच इन सभी के लिए तुलसी बीज का काफी लाब दाएक है तुलसी बीज में फाइबर की भरपूर मातर पाय जाती है जिसे आतों के सफाई हो जाती है आप तुलसी बीज को पानी में डाल दे बीज फूलने के बाद उसमें जिलेटिन का परत बन जाता है उसे पानी में डाल कर पीने से पेट सही रहता है नमबर थर्ड, अगर आपके सरीर में कहीं सूजन है तो आप तुलसी बीज का सेवन करें क्योंकि इसमें inflammatory गुन पाय जाते हैं जो सरीर के शूजन को कम करता है अगर आप मोटापय के सिकार है तो आप तुलसी बीज के सिवन करने से मोटापय की समझिया सिराहत मिलता है क्योंकि तुलसी बीज में कैलोरी बहुत ही कम होती है और फाइबर से भरपूर मात्र पाय जाती है इसके सिवन करने से लंबे समय तक भूख लगने नहीं देता है आप इसको चाई या फिर काड़ा बना कर भी पीर सकते हैं अगर आप तुलसी बीज के सिवन करते हैं तो आप चीनता और तनाव जैसी समस्य से छूटकारा पा सकते हैं अक्सर लोग तनाव की वज़ा से काफी फुरेशान रहते हैं और कई तरह के दवा कभी सिवन करते हैं फिर भी समस्य के समधान नहीं हो रहा है तो आप तुलसी बीज के सिवन करना चालू कर दें इससे आपको लाब जरूर मिलेगा नमबर सिक्स मरदाना ताकत बढ़ाने के लिए आप तुलसी बीज के सिवन कर सकते हैं हलके गर में दूद में 5 ग्राम के आज़ पर तुलसी बीज को डाल कर पी ले उससे आपको फायदे मिलेंगे ये आप राद के सोने से पहली कर सकते हैं नमबर सिवन तुलसी बीज के सिवन करने से बोडी हीट रहता है नमबर एट शुगर लेवल को कंट्रोल रखता है नम्बर 9, दोस्तो तुलसी बीच कर्षिवन करने से एसकेन की समस्य सिराहत मिलते हैं नम्बर 10, अगर आप बाल झढ़ने की समस्य सिराहत चाहते हैं तो आप आवला और तुलसी बीच कर चूर्ड ले और थोड़ी मातर में नारियल का तेल मिला ले और उसके बाद बाल पर लगा ले कुछ देर के बाद धोले ऐसे महीने में तीन से जार बार परियोग करें बाल जहड़ना रूख जाएगा और बाल लंबे होंगे इस तरीके से इस नुक्सों का आप परियोग में ला सकते हैं थाइंक यू